तू आहट भी ले तो कोई पैगाम देकर तू आहट भी ले तो कोई पैगाम देकर मैं करवट भी लूँ तो तेरा नाम लेकर तू आहट भी ले तो कोई पैगाम देकर मैं करवट भी लूँ तो तेरा नाम लेकर अगला शेर सुन लिए रहा कि अच्छा यहां बंसाइडर्स हैं कोई बंसाइडर्स इपाट भाई देखो कोई तूछे तो बताते नहीं तो शेर सुनना कि फास तरफे और ताथ चाहूँ पिला कि नजदीकियों की अब ख्वाहिशी कौन करें हम तो दूरे दिदार से खुश हैं वो आएं ना आएं यह उनकी मर्जी हम तो उनके इंतिजार से खुश हैं इसी लहजे में एक और शेर है दूसरा शेर है कि वो अब इसमें रहें चाहें ना रहें वो इसमें अब चाहें रहें या ना रहें हम कोई पहरेदार नहीं यह घर तो नहीं का है वो कोई किरायदार नहीं एक शेर ऐसे एक मसला मदर एक मैफिल में था तो वहां कई बेवफाई की ऐसे बाते हो रही थी तो वहां बैठके एक शेर लिखा तो वह तो अर्ज करना चाहूँआ कि सुना है बेवफाऊं का जिक्र हो रहा है सुना है बेवफाऊं का जिक्र हो रहा है मैं उसे भी पैगाम भेज़ दू क्या सुना है बेवफाओं का जिक्र हो रहा है मैं उसे भी पैगाम भेज दू क्या वो जो शहर में बैठी है गुम्राम होकर आउं यहां तो उसे बदनाम कर दू क्या यहां है एक जल है इसके उसे में रहे हैं कि आफसोस अगे लगाओं कि आगे लगा लुन है तो आगे लगा लो फॉन तो किया देशा आज सांसे चल रही है तो क्हा देशा हूं कल थंग गई तो अवसोस है कि बहुत बड़े बड़े लफजों में तुम्हारी कोई तारीफ नगर सकूँगा चांद सितारों से भी तुम्हारी कोई उप्मा नगर सकूँगा आसान से शब्द मुझे आते हैं आज तो कह देता हूं कर शायर बन गया तो अफसोस होगा कि कागज पे कलम की शुरुवात है अबी कागज पे कलम की शुरुवात है अबी शुरुवात है अभी मर्ज मुसे मेरे निकले नहीं है सभी और इश्क का आगाज है तो कह देता हूं कर देता हूं कर अंजाम कर दिया तो अफसोस होगा आगाज है तो कह देता हूं कर थांगई देता हूं कर देता हूं कर देता है और रया के देतता हैं झाल झाल